जो चीज़ अभी हम लोग देखेंगे ना, एक तरह से टाइम बेस्ड सिस्टम के Trade Execution का तो अपना टाइम होता ही है, बाकी हर सुबह 9:45 तक का जो टाइम पीरियड होता है ना, ये ट्रेड करने के लिए या फिर यूँ कहें कि ट्रेड नहीं करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट होगा। हर सुबह 9:45 AM सिर्फ जो चीज़ें हम बोल रहे हैं ना, इसको ध्यान से सुनो, इतना बहुत है। ज़रूरी लगे तो उसके नोट्स बना लो, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगे तो उसके नोट्स बना लो। मॉर्निंग में जो 9:45 तक का टाइम है, कई महीने में इम्पोर्टेंट है। क्या इसकी इम्पोर्टेंस है? अच्छा, आप कुछ लोगों ने सुना होगा, ये काफ़ी चीज़ें मार्केट में थोड़ा सा अक्सर चलती रहती हैं कि 9:45 से पहले का जो टाइम पीरियड होता है ना, ये एक तरह का नो ट्रेडिंग टाइम होता है। एक ठीक ठाक जो मार्केट के अंदर काम कर रहा है तो वो ये कोशिश करता है कि हम 9:45 के बाद में ही ट्रेड्स करें। क्या रीज़न है इसका? देखो, सबसे पहला तो रीज़न होता है volatility. Volatility in the sense कि थोड़ा सा हम लोग समय, करीब आधे घंटे का हम टाइम देते हैं मार्केट को सस्टेन होने का। रुक जाओ, क्योंकि सुबह में जिस तरह के मूव्स होते हैं ना, वो बहुत ही अल्ट्रा वोलेटाइल मूव्स होते हैं। ये स्टॉक टू स्टॉक डिपेंड करता है। कई स्टॉक्स होंगे जो बिल्कुल नॉर्मल कैंडल्स फॉर्म करेंगे, जहां पर कल क्लोज हुए थे बेचारे वहीं पर खुल जाते हैं और पूरे दिन छोटी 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 कैंडल्स बनाते रहते हैं। आप एशियन पेंट्स को ले लो, HDFC बैंक को ले लो, हिंदुस्तान यूनिलीवर ले लो, रिलायंस ले लो, ये मूव आएगा तो उनके अंदर अचानक से मूव आएगा। जिस दिन इन्हें मूव करना हो तो अच्छे से, अच्छे से कर देंगे। जनरली क्या होता है, ज़्यादातर ये स्टॉक्स बहुत चुप्पे चुप्पे से और आराम आराम से चलते हैं, ज़्यादा रिटर्न भी नहीं देते। आप इसमें लॉन्ग टर्म कर लो, आप इसमें शॉर्ट टर्म करो, ये अच्छा रिटर्न नहीं देंगे। आप किसी भी फील्ड में जब आप काम करो ना, तो छोटी छोटी चीज़ें, कुछ बहुत बड़ी चीज़ें थोड़ी ना, आप कंटिन्यूसली काम करो, आपको नेचर पता चल जाता है स्टॉक्स का। आप एनसीसी और HDFC बैंक की बराबरी ही नहीं कर सकते, फंडामेंटली भी और टेक्निकल भी। जो उनकी वोलेटिलिटी है वो भी किसी भी मायने में कंपैरिजन हो ही नहीं सकता दोनों का। एक स्टॉक जो कि आठ आठ परसेंट का मूव कर जाता है, एक स्टॉक जो कि आठ दिन में आठ परसेंट का मूव करता है। ज़रूरी नहीं वो आठ दिन में भी आठ परसेंट का मूव करता हो, हो सकता है वो तीन परसेंट में ही तीन परसेंट का मूव के अंदर ही आठ दिन मूव करता रहे। मॉरल ऑफ द स्टोरी, ये स्टॉक टू स्टॉक डिपेंड करता है। मॉर्निंग के जो मूव्स होते हैं, ये मिथ है कि छोटे मूव्स वाले, अदरवाइज ज़्यादातर स्टॉक्स आप देखोगे कि बड़े मूव होंगे। मॉर्निंग के जो मूव्स होते हैं ना, बड़े मूव्स होते हैं। इन मूव्स को हम लोग अवॉइड करते हैं।
अवॉइड करने के पीछे का रीज़न क्या है? आप करो काम, आपको लग रहा है ना कि देखो ये फर्स्ट कैंडल बनी, इसने एक इनसाइड बार क्रिएट कर दिया, आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर लोगे। आप ट्रेड करने बैठोगे तो होगा क्या पता है, आप कोशिश करोगे यहाँ पर एंट्री लेने की, एंट्री मिलेगी आपको यहाँ पर। आप कोशिश करोगे यहाँ पर एग्जिट होने की, लेकिन आपको मार्केट निकालेगी इस जगह पर। महंगे में आपको माल मिलेगा, निकलोगे तो सस्ते से सस्ते में, अब, अब महंगे में ही निकलोगे आप। इतनी ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट होती है। शुरुआत में थोड़ा सा ठहराव का मौका हम लोग देते हैं मार्केट को। 9:45 से पहले तो काम ही नहीं करना है। और ये बहुत इम्पैक्ट डालती हैं चीज़ें मार्केट के अंदर, बहुत इम्पैक्ट डालती है। 9:45 ऐसे भी अभी, अभी एक चीज़ हम आपको और बताएंगे। तो एक तो वजह होगी वोलेटिलिटी। अच्छा, दूसरा एक जो सबसे बड़ा रीज़न होता है मॉर्निंग में काम नहीं करने का, वोलेटिलिटी के बाद में आप उसको कहो कि सस्टेन होना, तो ठीक है वो एक ही चीज़ होगी, उसको अलग-अलग तरह से हम लोग नहीं कर सकते। सस्टेन हो गई। अच्छा, सस्टेन के साथ में एक होता है आपके रिस्क, रिस्क मैनेजमेंट में 945 का क्या रोल है। आप देखो, अभी हमने जैसा कि बताया आपको, ट्रेड करते समय अगर मॉर्निंग में बड़ी बड़ी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, आपको एंट्री लेनी है 4400 पर, बट आपको एंट्री पता है कहाँ पर मिल रही है, यहाँ कहीं। बेशक आपने यहाँ पर एंट्री लगाई, बट आपको मूव्स जो मिले, क्योंकि आपकी ये एग्रेसिव एंट्री है, आपने कोई लिमिट ऑर्डर नहीं लगाया, आपने मार्केट ऑर्डर लगा दिया, तो कितने पर भी मूव मिलेगा, क्योंकि आपके निर्धारित रेट्स पर जो आपने तय किया हुआ है वहां पर आपको क्वांटिटीज नहीं मिली, उसके ऊपर मिली, क्योंकि जो आपने ट्रेड्स किए हैं वो 945 से थोड़ा सा पहले वोलेटाइल मार्केट के अंदर कर दिए हैं, जिससे कि क्या ना मैनेजमेंट बिगड़ गया। आपको एंट्री लेनी है सौ रुपये पर और आपको एंट्री मिल रही है, हो सकता है एक सौ नाइन्टी नाइन पर मिले, नाइन्टी नाइन पॉइंट फाइव जीरो पर मिले, हो सकता है नाइन्टी एट पर मिले। हमें एंट्री चाहिए थी सौ रुपये पर। अच्छा, हमने प्लानिंग इस हिसाब से की थी कि सौ रुपये पर अपनी एंट्री ले लेंगे और एक सौ एक का स्टॉप लॉस लगा देंगे, तो एक रुपये का मेरा हो जाएगा। बट यहाँ पर एंट्री ही आपको नाइन्टी नाइन या नाइन्टी एट पर मिली, तो यहाँ पर आपको एंट्री मिली, स्टॉप लॉस आपको जो सही स्टॉप लॉस है वो तो एक सौ एक ही है, क्योंकि एक सौ एक का स्टॉप लॉस ही देख करके तो हमने ये ट्रेड प्लान किया था। बट क्योंकि एंट्री हमें मिली है महंगी, तो इससे फिर हमने क्या किया ना, अपना जो स्टॉप लॉस था, दो कंडीशंस बनेगी, या तो अपना स्टॉप लॉस एक रुपये रखेंगे जैसा कि हमने रखा था, हंड्रेड रुपीज़ पर एंट्री मिल गई तो एक सौ एक का स्टॉप लॉस रख देंगे। क्योंकि हमें एंट्री बहुत नीचे मिली, एक या दो रुपये कम में एंट्री मिली है, तो चांसेस बहुत कम रहेंगे कि फिर आप एक सौ एक रुपये पर स्टॉप लॉस रखो। कोशिश आप ये करो कि एक या डेढ़ रुपये कम स्टॉप लॉस रखें, क्योंकि क्वांटिटी फिर ज़्यादा हो जाएंगे, एसएल बड़ा हो जाएगा। अच्छा, कुछ लोग क्या करेंगे कि नहीं, जो हमारे स्टॉप लॉस था एक सौ एक हम वही रखेंगे। ये थोड़ी सी समझदारी भी होती है कि सेफ तो स्टॉप लॉस वही है, वहाँ मेरा स्टॉप लॉस सेफ, इस वजह से हमने अपना ये ट्रेड प्लान किया था। अभी हम ये सारी चीज़ें चेंज नहीं कर सकते।
तो गड़बड़ कर देती हैं, मतलब आपका रिस्क और मनी मैनेजमेंट सब गड़बड़। याद रखना, जब भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो ना तो 9:45 के बाद ही करना है। 9:45 से पहले ट्रेड क्यों नहीं करने होते ना, ये इसका रीजन है। बहुत से लोग ये मानते हैं जल्दी जल्दी कर लो वरना मूव हो जाएगा, हाथ कुछ नहीं लगेगा, जल्दी कर लेते हैं। तो सिर्फ ये कहना कि 9:45 से पहले ट्रेड मत करो, ये एक बात है। क्यों नहीं करना, अगर ये एक, कुछ कुछ रीजन भी अगर आपको समझ में आएंगे ना तो हो सकता है फिर आप ट्रेड एग्जीक्यूट ना करो। क्योंकि आज इस पूरे चैप्टर का प-, ब-, आप समअप करोगे ना तो मॉरल्स जो निकलेंगे या फिर लास्ट में जो आप, आपको आंसर मिलेगा ना, अवॉइड करो मॉर्निंग के ट्रेड्स को, 9:45 के ट्रेड्स को अवॉइड करो। वोलेटाइल होगा, मैनेजमेंट नहीं होगा। दूसरी चीज़ होती है आपकी टेक्निकल एनालिसिस इस पर इफेक्ट करती है। मार्केट के मूव्स आपके एनालिसिस को इफेक्ट करेंगे, वो आपको स्थिर नहीं रहने देंगे। हम लोग क्या करते हैं कि जब भी अपनी एनालिसिस कर रहे होते हैं तो मेरे एरिया पर प्राइस का इस तरह से सस्टेन होना थोड़ा सा ज़रूरी हो। हमारी बातें कुछ लोगों को समझ में आ रही होंगी और हो सकता है कुछ लोगों को समझ में ना आए, कुछ लोगों को समझ में नहीं आने वाले में भी ऐसे अपने ग्रुप में लोग हो सकते हैं जो कि ज़्यादा एक्सपीरियंस उनको नहीं है, मतलब छः महीने या साल भर का ही अगर एक्सपीरियंस, हालांकि ऐसे लोग कम हैं, लेकिन जो भी हैं तो ये बातें कम समझ में आ रही होंगी उनको। तो अगर 3 साल 4 साल से काम करो तो ये सारी चीज़ें फिर आपको समझ में आएगी, क्योंकि फिर उतना आपने देख चुका होगा मार्केट को, आप उतना देख चुके होगे। तो ये सब कुछ डिपेंड करता है ऑब्जर्वेशंस पर। तो बहुत समझने के बाद में, बहुत सारा लॉस करने के बाद में, प्रैक्टिस करने के बाद में छोटी छोटी चीज़ें समझ में आती हैं। कहने को छोटी छोटी हैं लेकिन प्रॉफिट या लॉस में यही बहुत बड़ा फ़र्क पैदा कर देती है, है ना। बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट होती है किसी भी एनालिसिस को करने से पहले, बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट है। टेक्निकल एनालिसिस को कैसे ये इफेक्ट करेंगे, हम एनालिसिस अपनी कर रहे हैं अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस पर, लेकिन हम देख रहे हैं कि मॉर्निंग में बड़े बड़े मूव हो रहे हैं, इस तरह से करके, ऐसे करके, यूं, तो अब हम क्या करें, आप क्या करें यहाँ पर? तो जब इतने बड़े मूव हो रहे हैं और आप एनालिसिस करो 9:45 से पहले, तो वो इफेक्ट करेंगे, आपको डिस्टर्ब करेंगे। रुक जाओ, संभल जाओ, उसको देखते उसको देखते रहो, उसको ऑब्जर्व करते रहो। हम अभी नहीं करेंगे जो भी एनालिसिस हमें करनी ना, करने को ऐसा नहीं कि हम 9:45 से पहले आंख बंद करके बैठे रहेंगे, लेकिन कोई भी मेजर एनालिसिस मत करो। Major analysis in the sense कि डिसीजंस नहीं होने चाहिए उसके ऊपर, बहुत कुछ डिपेंड नहीं होना चाहिए आपकी उस एनालिसिस के ऊपर। मॉर्निंग की जो 9:45 की रहती है, 9:45 के बाद में देख लो कि अब पर्टिकुलर जो मेरा सिलेक्टेड स्टॉक क्या मेरा मेरे लेवल पर है, क्या उसके अंदर वही प्राइस एक्शंस हो रहे हैं जो कि हम चाहते हैं, या ऐसा तो नहीं है कि प्राइस एक्शंस बड़े हो रहे हैं। जहां तक का हमारी टारगेट एक्सपेक्टेड थी मॉर्निंग की फर्स्ट कैंडल ही वहां तक पहुंच गई, अब दोबारा से वहां तक जाने का कुछ हम लेके नहीं चलते कि पॉसिबिलिटीज कम होंगी, तो टेक्निकल एनालिसिस को ये इफेक्ट करती है, है ना। इस वजह से इसको हम थोड़ा सा इग्नोर करते हैं।
बाकी और भी सारे रीजंस होते हैं, हम आपको एक दो रीजंस और बताते हैं। देखिए टेक्निकल एनालिसिस के साथ साथ में एक पॉइंट आता है कैंडल्स बेसिस। अब ये कैंडल्स बेसिस क्या होते हैं? अभी हमने जैसा बताया ना कि मॉर्निंग में कैंडल्स का बड़ा मूव होना। देखिए एक्सपेक्टेड क्या होता है कि कौन कौन सी कैंडल्स हैं जो कि बड़े मूव्स कर सकती हैं। अगर हम आपको बताएं तो सबसे ज़्यादा जो एक्सपेक्टेशंस होती है नाइन फिफ्टीन की कैंडल की होती है। नाइन फिफ्टीन की कैंडल के बाद में सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस होती है नाइन फुट नाइन ट्वेंटी फाइव की कैंडल्स की होती है। नाइन ट्वेंटी फाइव के बाद में नाइन थर्टी की कैंडल्स की भी एक्सपेक्टेशंस बहुत होती हैं कि बड़े होंगे। पाँच मिनट का और गैप होता है एंड नाइन फोर्टी की जो कैंडल होगी ना ये भी बड़ी हो सकती है। इसके बाद में ख़त्म। ये जो चार कैंडल्स हमने लिखी पंद्रह पच्चीस तीस चालीस, कोई भी स्टॉक उठा करके देख लो, पंद्रह पच्चीस तीस चालीस, ये चार नंबर याद रखना। ज़्यादातर कैंडल्स में ना, ज़्यादातर स्टॉक्स में ये चार कैंडल्स बहुत बड़ी बड़ी फॉर्म होती है। कैंडल्स बेसिस का मतलब ये कि इन चार कैंडल्स को भी अगर आप कुछ देखोगे ना तो बड़ी बड़ी कैंडल्स फॉर्म कर देती है। ये बड़ी कैंडल्स को हम लोग देखते ही क्यों हैं, क्यों हम बार बार इसका जिक्र कर रहे हैं आपसे? क्योंकि हमारी एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग कि प्राइस को दिन भर में इतना मूव करना है, परसेंटेज कुछ भी हो सकती है, ये स्टॉक स्टॉक डिपेंड करती है, ये भी चीज़ स्टॉक टू स्टॉक डिपेंड करती है। बट एक हम आइडियल या एक आइडिया लेकर के चलते कि एक स्टॉक को यहाँ से शुरुआत करनी है इस एक जगह से और यहाँ तक जाना है, क्योंकि ये स्टॉक इतना ही चलता है। लेकिन हम मॉर्निंग में ही देख रहे हैं कि दो ही कैंडल में स्टॉक वहाँ पहुँच गया या चार ही कैंडल में वहाँ तक पहुँच गया, और अभी हमें क्या करना है, फिर यहाँ से शॉर्ट सेलिंग करनी, तो हो सकता है प्राइस हमें सॉरी बाइंग करनी, तो मे बी चांस है कि प्राइस हमारा गिर के नीचे तक आ जाए, किस्मत आपकी अच्छी तो यहाँ तक गिर के आ जाए। अब क्या आप बाई करोगे इसके अंदर से? हम लोग नहीं करते, हम लोग बाई नहीं करेंगे, सेल नहीं करेंगे, कुछ करेंगे ही नहीं इसके अंदर, क्योंकि एक स्टॉक के जो मूव्स होते हैं चलने के वो यही हैं। मॉर्निंग में चार कैंडल्स इतना बड़ा मूव दिखा दिया, अब हम नहीं कहते, हम ये नहीं मान के चलेंगे कि जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो ये स्टॉक चलेगा ही चलेगा, हम नहीं मानते। स्टक हो गया, अभी इसके अंदर ही रह जाएगा, ना तो ये हाई तोड़ेगा ना लो तोड़ेगा, पूरा साइड वे, पूरा साइड वे इस तरह का मूव दिखाएगा। ज़्यादातर जो स्टॉक्स के अंदर स्टॉप लॉसेस जाते हैं, आप स्टॉक छोड़ दो, डेरिवेटिव्स में भी आप काम करोगे ना, जो देखते हैं प्रीमियम जीरो हो गया या प्रीमियम बिल्कुल ऊपर ही नहीं जा रहा, डीके हो रहा है, टाइम डीके हो रहा है उसके अंदर, यही तो रीजंस होते हैं। देखते हुए ग्रुप में हम कभी कभी मैसेज करते हैं आप लोगों के आज एक्सपेक्टेशंस मत रखना ये मूव होगा, कल देखो मूव नहीं हुआ। कल मूव नहीं होने के पीछे का रीजन पता है क्या है? क्योंकि उसके पहले बड़ा मूव हो चुका था। तो जिस भी दिन बड़ा मूव हो जाए उसके अगले दिन छोटे मूव की एक्सपेक्टेशंस होती है। आप देख लो कोई भी स्टॉक उठा लो, जैसे हम्म, छोड़िए अभी चार्ट्स पर चलेंगे तब इसका एग्जांपल हम देंगे आपको।
इसलिए इस 945 का अपना इंपॉर्टेंस होता है। अब अगर 945 तक हमें रुकना है तो करना क्या है? क्या इस 945 का गेम यहीं तक है? अभी हम और इससे एग्जांपल लिखेंगे ना, या फिर किस तरह से 945 के एनालिसिस इफेक्ट करती है तो और ये कम पड़ जाएगा, पेज कम पड़ जाएगा, बहुत सारे रीजंस होंगे। एक और चीज़ जो हम आपको बताएं, देखिए 945 की कैंडल ऑब्जेक्टिव, अगर हम सिर्फ एक कैंडल की बात करें, सिर्फ एक कैंडल, ये वाली, ये कैंडल होती है हमारी 945 कैंडल। पता है इस कैंडल का इंपॉर्टेंस कितना है? एक्स वाई जेड, कोई भी स्टॉक आप उठा लो, कोई भी स्टॉक, ये हाई मार्क कर लेना 945 का एंड लो मार्क कर लेना 945 का। आप देख लेना पर्टिकुलर उस एक कैंडल के अंदर 945 ने क्या इंपैक्ट डाला है। आज जो भी हम डिस्कशन करेंगे 945 की कैंडल के ऊपर ही करेंगे, समझ रहे हैं, ज़्यादा दूर नहीं जाएंगे। जैसे हमारा अभी जो चार्ट ओपन है, आ, इसको हम रिमूव करते हैं पहले तो। पहले हम आपको 945 की कैंडल दिखाते हैं, या कोई भी एक स्टॉक, कोई भी stock X Y Z. Aniket mic unmute कीजिए अपना, अनिकेत माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
हाँ सर जी नमस्ते, गुड इवनिंग।
नमस्कार नमस्कार अनिकेत, आवाज़ नहीं आ रही है आपकी?
अभी आ रही है क्लियर सर?
हाँ अभी आ रहे हैं। ये किसी भी एक स्टॉक का नाम लीजिए आप।
इप्का लैब।
लास्ट ट्रेडिंग सेशन देखेंगे, सिर्फ लास्ट ट्रेडिंग सेशन 5 मिनट के टाइम फ्रेम। अच्छा, ये जो, जो भी हम लोग काम करेंगे 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर करेंगे, कुछ नहीं करके सिर्फ आपको जो करना है ना, 945 की कैंडल, सिर्फ ये वाली कैंडल, ये देखो अभी हम एक चीज बता रहे थे ना आपको, मॉर्निंग के मूव्स 1 2 3 4, इन्होंने कितने परसेंट का मूव दिखाया, लो से लेकर के हाई तक, साढ़े तीन पौने चार, लगभग लगभग चार परसेंट का। पूरे दिन क्या हुआ है, साइड वे हो गया ना। क्या कर लोगे आप इसके अंदर, कोई जादू थोड़ी ना हो जाएगा, पूरा साइड वे हो गया। आप और एग्जांपल ले लो, दे, ये देखिए, ये 9:15 मॉर्निंग में ही देखो कितना बड़ा मूव हो गया, यहां से लेकर के सीधे यहां तक। अब क्या होगा, ये एक आप ये मार्क कर लो और ये मार्क कर लो, खत्म है ना मार्केट, पूरी खत्म मार्केट, इसके अंदर कोई बड़ा मूव नहीं मिलेगा पूरे दिन साइड में। इस वजह से 945 का अपना इंपॉर्टेंस। अभी जो चीज़ हम देख रहे थे कि आप एक कैंडल कोई मार्क कर लो, जैसे कि 945 की कैंडल हम लोग यहाँ पर देख लें, ये है 945 हाई एंड ये लो पॉइंट्स। अब ये देखो कि इस 945 की कैंडल के बाद में हुआ क्या, प्राइस लो तक रहा यहाँ पर, ये वाला एरिया। अब यहाँ पर मूव कर देने के बाद में देखो नीचे की तरफ इसने क्लोजिंग की एंड आफ्टर क्लोजिंग वापस से प्राइस हमारी रेंज के अंदर री एंटर कर गया, है ना। यहाँ से ये नीचे की तरफ गिरा, हम्म, नीचे की तरफ आया एंड यहाँ से देखो वापस से री एंटर कर गया, और कर जाने के बाद में यहीं से सपोर्ट प्राइस देखो फिर पूरे दिन ये अप साइड की तरफ रहा। हमने कुछ भी मार्क नहीं किया है, सिर्फ हमने 945 की कैंडल को एज ए रेफरेंस कैंडल लिया। छोड़ दो, सिर्फ आप ये ले लो, खत्म ना। ये फिल्टर होती है, फिल्ट्रेशन होगा इनका। बहुत बहुत एक तरह से कह सकते हैं रीडिंग में बहुत हेल्प करते हैं। आप और स्टॉक उठा लो, ये कौन सा है, एप्पल का तो नहीं, आरती इंडस्ट्रीज है। कुछ नहीं करके हम लोग सिर्फ यहाँ पर 945 की कैंडल लेंगे, ये लीजिए खत्म है। इस कैंडल ने लो बना दिया, हमें मतलब नहीं है पूरे दिन क्या हुआ क्या नहीं हुआ, हमें सिर्फ देखना है 945 की कैंडल। कोई भी स्टॉक आप ले लो, अडानी है, प्रीवियस डे में 930, 30, 30, 45, ये है ना ब्लैक वाली कैंडल, लो हो गया स्विंग, ब्रेक किया अप साइड की तरफ, ब्रेक किया अप साइड की तरफ, ब्रेक किया लो साइड, लो टूट गया, ये मत देखना तो एक्साइटमेंट में आकर के कोई भी डिसीजन। आप देखो सिर्फ इस एक कैंडल को मार्क करने के बाद में कितना अच्छा पॉइंट ऑफ एक्शन मिल रहा है हम लोगों को, क्या हमें एक स्विंग मिल रहा है, क्या हमने अ, हमारे पास कोई एक ऐसी कैंडल बन रही है कि जो अ, एक, एक, एक क्या बोल सकते हैं, एक, अ, एक सही डायरेक्शन हमें दिख रहा है, एक वो पॉइंट जहाँ से मार्केट या तो अप या तो फिर डाउन साइड की तरफ मूव कर रही है, एक परफेक्ट स्विंग पॉइंट दिख रहा है। और उठा लो अंबुजा सीमेंट, अंबुजा सीमेंट में नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल मार्क कर लो, ये ब्लैक वाली होगी नहीं, ये वाली है, ये छोटी वाली कैंडल, ये ये वाली हो गया ना। और आप आ जाओ पीछे आ जाओ, 945 ये लो, खत्म हो रहा ना। स्विंग क्रिएट कर रहे हैं, किस तरह से यहाँ स्विंग्स बन रहे हैं। नेक्स्ट फिर प्राइस ऊपर की तरफ जाकर के इसी जगह से नीचे, ये इंपॉर्टेंस होती है। आप लोग डेरिवेटिव्स या जो भी डेरिवेटिव्स में भी आप देख लो इस चीज़ को, निफ्टी को ले लो, छोड़ दो निफ्टी, आप बैंक निफ्टी ले लो, किसी भी दिन का चार्ट उठा लो। कल की मार्केट क्या थी ना, ट्रेंडिंग। ज़्यादातर आप देखोगे कि जो भी एग्जाम्पल वगैरह दे रहा है तो ऐसा ट्रेंडिंग चार्ट उठा लेगा और उसके ऊपर आपको इंडिकेटर लगा रहे हैं, कोई क्रॉस ओवर हो रहा है, कुछ भी, मतलब किसी भी एक ट्रेंडिंग मार्केट, ट्रेंडिंग मार्केट की सबसे खास बात यह होती है, इसका ड्रॉबैक होता है कि कोई भी सिस्टम ट्रेंडिंग मार्केट में काम करेगा, लेकिन ज़्यादातर मार्केट ट्रेंडिंग नहीं होती, वो इस तरह की साइडवे मार्केट होती है, ये वाली मार्केट होती है, नीचे आया ऊपर चला गया, है ना, नीचे आया अगेन अपसाइड की तरफ, और ये ट्रेंडिंग मार्केट है। तो ट्रेंडिंग मार्केट में कुछ भी काम करेगा, आप नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल मार्क कर लो, आप इस पर कोई इंडिकेटर लगाना चाहो इंडिकेटर लगा दो, लेकिन ये साइडवेज मार्केट, काम तो हमें इसी मार्केट में करना है ना, इस एक मार्केट में। अब देखो हम सिर्फ यहाँ पर 945 की कैंडल का एक, ये सिर्फ हमने लो मार्क किया। अब यहीं से सारे डिसीजंस लेने हैं, नीचे नीचे नीचे, जब तक प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ है, डाउन साइड की तरफ, एक छोटी सी closing, again price up side की तरफ। देखो सिर्फ एक कैंडल ने प्राइस को किस तरह से दो डिविजन्स में डिवाइड कर दिया। तो जब तक प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ रहा, डाउन साइड की तरफ है, अप में गया तो फिर ऊपर की तरफ निकल गया। और उठा लो किसी भी एक दिन को, जैसे कि ये 945, ये लो। इससे बेहतर एनालिसिस करना, करने का जो तरीका है, हम इसको कॉम्प्लिकेट नहीं कर रहे, चाहे तो बहुत कॉम्प्लिकेट कर सकते हैं, इतना कि आप कंफ्यूज हो जाओगे, करें तो क्या करें। बहुत सिंपल सा हम तरीका आपको बता रहे हैं, और अभी हम इसको और एक्सप्लेन करेंगे, कब कब हमें इसे फिल्टर करना होगा, कब हम हाई मार्क कर सकते हैं, कब हम लो पॉइंट्स मार्क कर सकते हैं, है ना। ये सारी चीज़ें हमें देखनी होंगी, क्योंकि ये किसी तरह का कोई मैजिक तो है नहीं कि हमने कैंडल को मार्क कर लिया और काम हो गया। इसके पीछे के लॉजिक्स क्या हैं, इनमें Volumes के क्या रोल प्ले होंगे, एक एक चीज़ अभी हम लोग देखेंगे तो पूरा एक तरह का लॉजिक समझ में आ जाएगा कि क्यों हम लोग इस कैंडल को इतना महत्व देते हैं। तो सिर्फ यूँ ही कि अच्छा हाँ 945 की कैंडल बताई तो ये इंपॉर्टेंट भी, चलो मार्क कर लेते हैं फटाक से, कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा, यहाँ से ऊपर निकल गया, चलो बाई करो, वाह अच्छा हो गया। अगर ऐसे काम करोगे ठीक है, आप करते रहो, इसमें लॉसेज होने के चांसेस। एक बार लॉजिक समझ लो कि क्यों, ताकि आपको एक रीज़न समझ में आ जाए इसको देखने का। और आप ले आओ और पीछे nine thirty thirty forty five, ये लो, पूरे दिन का समअप हो गया इस 945 की कैंडल में, खत्म हो गई मार्केट वहाँ पे, उसी कैंडल के अंदर रह गई। हमें, हम मार्केट ट्रेंडिंग है साइड में, हमें मतलब ही नहीं उससे, हमें मतलब है हमारी एक कैंडल से, सिर्फ एक कैंडल से। ये लो, ये वाली कैंडल ले लो, आ, ये बहुत अच्छा सिस्टम मिलेगा। यहाँ पर देखते हैं twenty thirty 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 forty five, लो, हमें तो पता भी नहीं आगे क्या होने वाला है, ठीक है। ये इसका इंपॉर्टेंस है। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, 945 की कैंडल, 945 से पहले में काम क्यों नहीं करना है, एक बेसिक नेचर किसी भी स्टॉक का ये देखना बहुत ज़रूरी है। किसी भी आप स्टॉक को ट्रेड करो, चाहे डेरिवेटिव ट्रेड करो, ये सब ऑप्शन ऑप्शन जो भी अ, अ, इनकी एक कहानी है बहुत, कि ऑप्शंस की शुरुआत हुई क्यों, कैसे हुई। एक्चुअली फॉरेन्स में बहुत यूज़ किया जाता है, फॉरेन मार्केट में इसका यूज़ कैसे होता है। मान लो आपने कोई स्टॉक उठाया है ना, अब उस स्टॉक के अंदर हमारी बाई साइड की पोजीशंस है, हमने उसको बाई कर रखा है। अब मार्केट में कोई बहुत बड़ा हमने एक देखी न्यूज़, ये नेगेटिव न्यूज़ है, या वो कंपनी के अंदर फंडामेंटल चेंजेस हुए हैं, कोई उसका चेयरपर्सन गया है, या जो भी हुआ है, कुछ ऐसी न्यूज़ जो कि उसके अंदर रिफ्लेक्ट कर सकती है। अब इन्वेस्टर घबराया, अच्छा मन भी नहीं निकलने का, क्योंकि पैसा हमने इन्वेस्ट किया उसके अंदर। तो वो क्या करेगा पता है, वो उस स्टॉक का ऑप्शन उठा लेता है क्योंकि सस्ता मिल जाता है। अब सस्ते के चक्कर में वो उसको उठा कर हेज कर देगा, तो कम पैसे में उसका रिस्क कम हो गया ना, वो स्टॉक से निकला और डर भी कम हो गया, तो पैसा का पैसा उसका इन्वेस्ट रहा। यहाँ से शुरुआत हुई थी ऑप्शंस की, डेरिवेटिव्स का भी यही गेम है। अच्छा, क्योंकि ये इंडिया है जहाँ पर अपना दिमाग लगाते हैं सब लोग, उन्हें लगा वाह ये तो बड़े कम पैसे में काम हो रहा है यहाँ पर। तो जैसे ही स्टॉक्स के अंदर देखा गया कि यहाँ पर जो चार्जेस हैं वो बढ़ा दिए गए, जो हमारा मार्जिन मिलता था वो कम कर लिया गया है, तो लगा सभी लोगों को ये लगने लगा कि अब पब्लिक करेगी क्या, क्योंकि चार्जेस बढ़ा दिए गए, अब मार्जिन्स कम कर लिए गए हैं, तो अब जिसके पास कम पैसा वो तो काम ही नहीं कर पाएगा। तो लोगों को ये लगा कि चलो ठीक है ऐसा है मार्केट, मतलब इस मार्केट के अंदर सबको ये लगा कि अब अगर स्टॉक कोई नहीं करेगा, इतना पैसा है नहीं तो वो करेगा क्या, चलो उनको ऐसे ऑप्शंस करवाते हैं और ऐसा बताएंगे कि ऑप्शन करना बड़ा आसान है, देखो दो चार दो दिन में आप किस तरह से यहाँ पर पैसा बनाओगे। ये कहानी इसके पीछे की हम बता रहे हैं और आप लोगों में से ज़्यादातर लोग जानते भी होंगे ये सब, ये हकीकत है। दुनिया दुनिया की किसी भी कंट्री में ऑप्शंस इतना प्रचलित नहीं है जितना इंडिया के अंदर है, और जिस धड़ल्ले से ये किया जाता है और इसकी रियलिटी कोई नहीं बताता। सबको ऐसा लगता है कि सभी लोग कोई ना कोई ट्रिक बता रहे हैं, कोई ना कोई जिसका करने का तरीका बता रहे हैं, और सभी लोग ऐसा बता रहे हैं कि नहीं ये बहुत अच्छा है, करो ऐसे करो वैसे करो ऐसे करो वैसे करो, करते रहो आप, और होना कुछ नहीं है। क्योंकि स्टॉक्स में मार्जिन्स कम किए गए, इस वजह से सभी लोग उधर की तरफ भागे। अब कम पैसे में उनको मिल रहा है और इन्फ्लुएंस हमें इस तरह से किया जा रहा है कि बहुत आसान है, तो सभी लोग करते हैं। लेकिन रियलिटी में आप देखोगे ना, वहाँ पर चांसेस बहुत कम रहते हैं। चार पॉइंट्स होते हैं, चार पॉइंट्स, लेकिन ऑप्शंस में आपको फ़ायदा पता है कब होता है? ज़्यादातर बार तीन पॉइंट्स आपके लॉस में जाता है और एक पॉइंट प्रॉफिट में जाता है। अगर आपने ऑप्शन में बाई किया तो पता है आपको प्रॉफिट कब नहीं होगा। मार्केट धीरे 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 करके ऊपर गई, प्रॉफिट नहीं होगा। मार्केट धीरे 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 करके नीचे की तरफ आई या नीचे आई, धीरे नहीं वो तेज भी आई, प्रॉफिट नहीं होगा। मार्केट ना ऊपर गई ना नीचे गई, प्रॉफिट नहीं होगा। आपने कॉल बाई की, एक स्पाइक आनी चाहिए अपसाइड की तरफ। अगर इतने बड़े आप एनालिस्ट हो तो करो ऑप्शन। अगर आपने पुट बाई की तो एक स्पाइक आनी चाहिए डाउन साइड की तरफ। आपने भविष्य देख रखा है, ये कोई बताएगा ये सारी चीजें? ये आप लोगों को मालूम है, इतनी, इतना कोई बहुत बड़ा गूढ़ थोड़ी ना इसमें, मतलब कोई बहुत बड़ा रहस्य थोड़ी ना है, ये तो आप सभी लोगों को मालूम होगा। लेकिन ये जानते हुए भी करना है, क्यों? क्योंकि सस्ता है। तो चार सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपये का लॉस कर करके लोग चार लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख, दस लाख लॉस कर देते हैं, नुकसान कर देते हैं। लेकिन अभी उनसे यही कहो कि ऐसा है ज़्यादा नहीं, पंद्रह बीस हज़ार रुपये स्टॉक्स में रख करके काम करो, हो जाएगा आराम से हो। तो लगता है कहाँ हो पाएगा, इतना कम तो प्रॉफिट होता है। तो उन्हें कम प्रॉफिट बर्दाश्त नहीं, उन्हें ज़्यादा लॉस बर्दाश्त है। ये ये चीज़ें हम आपको सिर्फ इसीलिए बता रहे हैं ताकि ऐसा ना हो कि थोड़े दिन तक तो हम आप बहुत अच्छी तरह से काम करो जैसे हम बता रहे हैं, और करने के बाद में फिर से आपको अंदर से कुछ आवाज़ आ और आप छोड़ छाड़ के सीधे वहाँ भाग गए। याद रखना इस चीज़ को, कुछ चीज़ें सिर्फ लुभाने के लिए बनाई गई हैं। ये आपकी समझदारी होगी कि आप उस चीज़ से खुद को बचा पाओ।
कब उस तरफ जाना है कब नहीं जाना। हम ये नहीं कह रहे ऑप्शंस करना बहुत बुरी बात होती है, गलत समय पर करना या समय से पहले करना नुकसानदेह है। तो जब तक तीन साल चार साल पाँच साल तक अपने आप को प्रॉफिट में आप स्टेबल कर पाओ मार्केट के अंदर, तब तक तो करो, प्रॉफिट में हो आप, आप जाकर के ऑप्शंस करो। आपसे स्टॉक्स के अंदर सौ रुपये का दो सौ रुपये का एसएल समझ संभल नहीं रहा और आप जा रहे हो ऑप्शंस में जहाँ एक ट्रेड ही आपका पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का बन रहा है। इस चीज़ से सावधान रहना। ओपन और क्लोज हम लोग मार्क नहीं करते, किसी भी कैंडल को ओपन एंड ओपन एंड क्लोज नहीं मार्क करते। कभी भी हमें मार्क करना होगा, हम किसी भी पर्टिकुलर की कैंडल पर्टिकुलर कैंडल का हाई एंड लो ही मार्क करते हैं। अभी तक हमें इतना समझ में आ गया कि ये कैंडल कुछ अपनी इंपॉर्टेंस रखती है। ओके, अब इसके पीछे के रीजंस देखो। देखो 945 की कैंडल मार्क करने के पीछे का मेरा रीज़न है, एक तो कुछ लॉजिकल पॉइंट्स हैं जो कि अभी हमने आपको बताया, ठीक है। अच्छा, दूसरा क्या होता है, एक नेचर होता है। इस नेचर के अकॉर्डिंग किसी भी स्टॉक का एक नेचर होता है। नेचर के अकॉर्डिंग क्या होता है ना, एक हमें स्विंग दिखता है। अब ये स्विंग्स कैसे हो सकते हैं, हाई या फिर हमारे लो हो सकते हैं। टेक्निकल वर्ड में जब भी हम लोग रीडिंग्स करते हैं स्टॉक्स की, तो देखो हर एक चीज़ की सीमाएँ निर्धारित की गई हैं, कुछ रूल्स बनाए गए हैं। हम लोग उन रूल्स को ब्रेक करते हैं। रीज़न दो होते हैं, या तो हमें बेनिफिट लगता है कि रूल्स को चलो हम लोग ब्रेक कर देते हैं, या तो फिर हमें समझ नहीं होती उसकी, उस एक सही पॉइंट की या सही नियम की हमें समझ नहीं होती कि अगर हमें कहा गया है इस तरह से काम करने के लिए तो वो क्यों कहा गया है, चलो मॉडिफिकेशंस कर देते हैं। तो आप वहाँ से भटकते हो, भटकने के बाद में क्योंकि समझ नहीं तो आपने उसको ब्रेक किया, नुकसान होता है। तो दोनों ही कंडीशंस में होता नुकसान ही है। तो ज़रूरी है उस चीज़ को समझो। ये हम क्यों बोल रहे हैं आपसे, देखो जैसे हमने कहा कि 945 के मार्केबल पॉइंट्स हैं हाई एंड लो, लेकिन आपने ये नहीं मार्क किया, आपने किसी भी टाइम फ्रेम की कैंडल, आपने 10 बजे की कैंडल उठा ली, आपने कोई भी एक कैंडल उठा ली, आपने वो कैंडल देख ली, वो देखने के बाद में आपने हाई एंड लो मार्क नहीं करके ओपन और क्लोज प्राइस क्लोज प्राइस आपने मार्क कर लिया। अच्छा, गड़बड़ हो जाती है फिर, है ना, फिर गड़बड़ होगी। रीज़न क्या है, हम लोग इस 945 की कैंडल से मार्क करना क्या चाहते हैं। देखो आँख बंद करके याद रखना, और ये अपना बहुत पेट है समझ लीजिए, ये बेसिक है बिल्कुल, और ये किसी भी एनालिसिस की नींव होती है। कम से कम हम जब किसी भी स्टॉक को हम लोग एनालाइज करते हैं ना, तो ये जो प्राइस एक्शन हम अभी हम आपको बताएँगे ना, बहुत सिंपल, लेकिन यही सबसे ज़्यादा यूज में आने वाली फॉर्मेशन होगी। एक ये कैंडल, इस कैंडल के बाद में देखो प्राइस का इस तरह से आपके लेवल पर आ करके रुकना, ये आपका सपोर्ट या फिर यही आपका रेजिस्टेंस होता है। इस तरह से समझ में आया इतना? हम लोग 945 की कैंडल को क्यों मार्क करते हैं? क्योंकि ज़्यादातर बार आप देखोगे कि जो 945 की कैंडल है वो आपका एक अच्छा सपोर्ट देता है लोअर टाइम फ्रेम पर, और एक अच्छा सपोर्ट देता है एक अच्छा रेजिस्टेंस देता है लोअर टाइम फ्रेम पर। ये दोनों चीज़ें समझ में आ गई। अभी आप कोई भी स्टॉक उठाओगे ना तो उसमें आपको कुछ ना कुछ मूव्स दिखाई पड़ेंगे। मे भी हो सकता है कि जैसे हम ये मान करके चलते हैं कि 945 की कैंडल का ये हमारा एक लो पॉइंट है या कुछ कुछ भी है, ये रेजिस्टेंस भी हो सकता है, सपोर्ट भी हो सकता है, कोई भी पॉइंट है। अच्छा, प्राइस वहां पर इस तरह से रिएक्ट नहीं कर रहा है, ऐसे प्राइस वहां पर जो रिएक्ट कर रहा है ना वो उबड़ खाबड़ तरह से रिएक्ट कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, मन हो रहा है सपोर्ट ले ले रहा है, मन हो रहा है भाग जा रहा है ऊपर की तरफ। अच्छा, अब इन दोनों प्राइस एक्शन से हमें चीज़ें समझ में क्या आती हैं। जब भी आप देखो कि 945 की कैंडल पर मार्केट कुछ इस तरह से रिएक्ट कर रही है, कुछ ऐसे रिएक्ट कर रही है, आने वाली कैंडल्स ऐसे बन रही हैं, लेकिन जब आप मार्क करोगे ना तो हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करोगे। हॉरिजॉन्टल लाइन इन द सेंस कि प्राइस ने पास्ट में उस एक कैंडल ने जो भी आज हाई लगाया है, मान लीजिए हमारी आज की 945 की कैंडल का जो हाई प्राइस है वो है 45750, 45,750। अब हमने ये समझ में आ गया कि आज की नाइन, नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल का जो हाई है 45,700 प्लस है। अब इसके पीछे में जब हमने देखा तो ये भी हमें ब-, देखना है कि जो आज की 945 की कैंडल का हाई प्राइस है, जो उसने हाई लगाया है, पास्ट में क्या मार्केट ने वहां पर कुछ रिएक्ट किया है या नहीं किया है, या ऐसा तो नहीं है पास्ट में मार्केट ने वहां पर कुछ इस तरह से रिएक्ट किया है, क्योंकि दोनों में से जो सबसे ज्यादा बेनिफिशियल चीज हमारे लिए होगी विच इज दिस, ये हमारे लिए अच्छी होगी। लेकिन अगर हम देख रहे हैं कि 945 पर मार्केट कुछ इस तरह से रिएक्ट कर रही है, आप समझ जाना कि उस दिन उस स्टॉक की 945 की कैंडल ने आपके लिए बहुत ज़्यादा कुछ अपॉर्चुनिटी दी नहीं है। लेकिन जब भी आप 945 को मार्क करो और लगे कि देखो बार बार प्राइस वहीं पर रुक रहा है, वहीं पर सस्टेन हो रही है, आप समझ लो कि बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है और आज की ये कैंडल हमारी मास्टर कैंडल हो सकती है। पूरी जो रेफरेंस कैंडल होगी ना वो आपकी 945 की कैंडल हो सकती है। बड़ी पावर होती है इसके अंदर। हमने ये, हमने इस चीज़ को रियलाइज़ किया है। फिल्टर्स किस तरह से लगाते हैं, कब हमें मार्क करना है हाई एंड कब हमें मार्क करना है लो, उसका आंसर भी इसी में है। आप कभी भी एक कैंडल मार्क करोगे ना तो उसमें आपको एक ही चीज़ दिखाई पड़ेगी। कोई भी 945 की कैंडल आप मार्क कर लेना, आप देख, आप देखोगे उसमें एक ही चीज़ दिखाई पड़ेगी, या तो प्राइस उस कैंडल के हाई पर बहुत अच्छा से रिएक्ट करता दिखाई पड़ेगा, या तो उसे कैंडल के लो पर मार्केट बहुत अच्छे से रिएक्ट करते हुए दिखाई पड़ेगा। हम जो भी काम करते हैं हम पास्ट के आधार पर करते हैं। कुछ काम जो होगा वो हमारा अपकमिंग कैंडल्स फॉर्म कर देती हैं। इसको कैसे समझेंगे, जैसा कि अभी हमने बताया आपको, इससे पहले जो बताया था कि 45,750 के एरिया पर प्राइस ने पास्ट में इस 945 की कैंडल के पहले मार्केट ने किस तरह से रिएक्ट किया था, क्या इस तरह से किया था? ओके, तो ये तो एक एरिया हो गया। अब आप कैंडल का हाई मार्क करोगे तो देखोगे कि हाई पर मार्केट ने रिएक्ट किया या फिर लो पर रिएक्ट किया है। अगर हाई पर रिएक्ट किया तो आप ये समझ लेना कि उस दिन उस कैंडल का हाई इंपॉर्टेंट है, अगर लो पर रिएक्ट किया तो उस दिन उस कैंडल का लो पॉइंट इंपॉर्टेंट है।
अच्छा, ये चीज़ें हो गई। अब हम ये देख रहे हैं कि लाइव मार्केट ने, प्राइस ने वहां पर क्या मूव दिखाया है। लाइव मार्केट में भी आपको ये सारी चीज़ें मार्केट प्रूफ करेगी धीरे धीरे कि प्राइस उस एक जगह पर क्या कर रही है, यहाँ पर हो रहा है क्या movements, actions, reactions, supports, resistance, price sustain हो रहा है, ब्रेकआउट हो रहा है, वॉल्यूम्स स्पाइक्स आ रही हैं, कुछ भी हो रहा है, क्या लो पर हो रहा है या हाई पर हो रहा है? क्योंकि होगा एक ही पॉइंट पर, या तो वो हाई पर होगा या लो पर होगा। अभी जब हमने आपसे कहा ना कि market points high and low होते तो किसी भी कैंडल का हाई और लो दोनों ही मार्क करके नहीं बैठोगे। हमें ये देख रहा हूँ कि प्राइस रिएक्ट कहाँ पर किया, हाई एंड लो पर। अगर हाई पर रिएक्ट किया तो आप हाई मार्क करोगे, लो पर रिएक्ट किया तो फिर हम लोग लो मार्क करेंगे। पूरे दिन का आपका ये काम होगा, पूरे दिन का, कि जब भी प्राइस, प्राइस आपके हाई पर आ रही है तो उसके अंदर के मूवमेंट्स कैसे हो रहे हैं, प्राइस आपके लो पर आ रही है तो उसके मूवमेंट्स कैसे हो रहे हैं। याद रखना, बताने के लिए मुश्किल से मुश्किल कितना, अगर हमने बहुत खींच के आपको बताया तो हो सकता है बीस मिनट, बीस मिनट में एक कैंडल को हमने समझाया, बीस दिन भी कम पड़ेंगे इस एक कैंडल की प्रैक्टिस के लिए। और ये हम बहुत कम बोल रहे हैं, एक एक कैंडल एक एक फॉर्मेशन की प्रैक्टिस में महीनों चले जाते हैं, बताने के लिए बहुत कम सारी चीज़ें हैं। आपका यही काम होगा। लास्ट वीक में हमने आप लोगों से कहा था कि जो भी चार्ट्स हैं, मेरी तरफ से अगर कोई मैसेज आए नहीं भी आए ये मत देखना, लेकिन अपने जो चार्ट्स हैं ना वो हमें कंटिन्यू भेजते रहना। बहुत का, काफ़ी लोगों ने चार्ट्स भेजे, काफ़ी लोगों ने चार्ट्स भेजे और काफ़ी लोगों ने नहीं भी भेजे हैं, पता सब चलता रहता है। तो जिन्होंने भेजे वो उनके लिए अच्छे हैं, जिन्होंने नहीं भेजा तो हमसे आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि मे भी हो सकता है क्लासेस ख़त्म हो जाने के बाद में अगर हमसे पूछो कि हमें समझ में नहीं आया कि इस चीज़ में कंफ्यूजन हो रही है, तो हम सबसे पहले उस वक्त हम देखेंगे कि आपने हमें कितने चार्ट्स भेजे थे। वैसे तो रिप्लाई वगैरह हमारा जाता रहता है, लेकिन जिन लोगों ने नहीं भेजे ना तब समझ में आएगा हमको, आपने तो कोई चार्ट्स भेजे ही नहीं, आपने हमसे कुछ क्वेश्चन आंसर्स किए ही नहीं। लास्ट क्लास में भी हमने ये बोला था कि मेरी तरफ से रिप्लाई जाए चाहे ना जाए, लेकिन अपने चार्ट्स हमें टाइम टू टाइम आप सबमिट करते रहो। यही काम अब हम लोग नेक्स्ट वीक भी रिपीट करेंगे। सिर्फ एक कैंडल को पकड़ना है, 945 की कैंडल को, और ये देखना है कि प्राइस अपनी कैंडल के हाई एंड लो पर किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। इससे हमें दो चीज़ें समझ में आएंगी, दो पॉइंट्स। एक तो किसी भी एक किसी भी एक कैंडल का नहीं, 945 की कैंडल का एक इंपॉर्टेंस समझ में आएगा हमें। सबसे जो बड़ी बात है, बड़ी इन द सेंस कि जो मेन पॉइंट रहेगा इस पूरी एक्सरसाइज का, अपकमिंग वीक का, 945 की कैंडल की एक इंपॉर्टेंस हमें समझ में आएगी। दूसरा, प्राइस एक्शंस क्लियर होंगे कि 945 की कैंडल से आपको हाइज और लोज जो भी दिख रहे हैं, जब भी मार्केट उस एक जगह पर जा रही है, यहाँ पर जा रही है, तो रिएक्ट कैसे कर रही है, इसके किस तरह के स्पाइक्स हो रहे हैं यहाँ पर। क्या ऐसा तो नहीं है कि प्राइस यहाँ पर कुछ भी मूव कर रही है। कब कब मार्केट हमारे लोज को ब्रेक करके नीचे ही निकल जाती है, इस चीज़ को नोट करना।
कब कब प्राइस सपोर्ट्स के ऊपर निकल जाता है, इस चीज़ को नोट करना, ऑब्जर्व करना बहुत हेल्प करेंगी ये सारी चीज़ें। जब ट्रेड करोगे ना बहुत हेल्प करेंगी। और पूरे दिन में 75 कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, पूरे दिन में जो कैंडल्स हमारी बनती है ना उसमें से काफ़ी सारी, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कैंडल्स होती हैं। हम लोग वॉल्यूम के बेसिस पर दो तरह से कैंडल्स निकालते हैं। इसके बाद में 915, 945, 9, 920 की कैंडल, 925 की जो कैंडल्स होती हैं, एक आंट वॉल्यूम होती है। आंट वॉल्यूम वो तो हम लोग वॉल्यूम से निकाल लेते हैं। दिन की सबसे छोटी वॉल्यूम देखनी है हमें, सबसे छोटी वॉल्यूम देख लेना, वहाँ पर इंटरेस्ट लोगों का कम है, वहाँ पर ऑर्डर्स बड़े कम लगे हैं। और जो सबसे हाई वॉल्यूम है ना वहाँ पर सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स आपके लगे हुए हैं। तो जहाँ पर सबसे कम ऑर्डर्स लगे हुए हैं, जहाँ पर सबसे कम ऑर्डर्स लगे हैं, उसका मतलब क्या होता है नेक्स्ट डे में? उसका मतलब क्या है? मतलब कि प्रीवियस डे में ये, ये जो इंटरेस्ट है ना, ये जो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है, ये सबसे कम है लोगों का, यहाँ पर किसी को इंटरेस्ट है नहीं एक्चुअली। नेक्स्ट डे वो चीज़ बहुत काम कर जाती है। कल जहाँ पर सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स लगे थे आज वहाँ पर कम, और कम, और कल जहाँ पर सबसे कम ऑर्डर्स लगे थे आज वहाँ पर सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स लगने के चांसेस होते हैं। फिर से हम कह रहे हैं बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन हम प्रैक्टिस करवाने बैठेंगे तो सारी चीज़ें प्रैक्टिस में बहुत सारा समय जाता है। एक सेकंड दीजिएगा हमको बस। क्लियर ना? अभी समझ में आया ना 945 को लेकर के किस तरह से हम लोग मार्किंग करते हैं, कब नहीं करेंगे और कब करेंगे, और किस तरह से प्रैक्टिस करनी है। अब हम लोग स्टॉक्स उठाएंगे अपने, जैसे बैंक निफ्टी है, भारत फॉग ले लीजिए। अब ये देखो इतनी बड़ी कैंडल बनी ये वाली, क्यों दिखा रहे हैं हम ये कैंडल? आप ये 915 के है ना, और हमने कुछ समय लिखा हुआ था, टाइम लिख रखा था। ज़्यादातर तो चांसेस यही बनते हैं कि 915 की जो पहली वाली कैंडल काफ़ी बड़ी फॉर्म हो जाती है। जब हम देख रहे हैं कि बड़ी कैंडल बन गई, फॉर्म हो गई बड़ी कैंडल, तो हम ट्रेड नहीं करेंगे उस दिन, हम ट्रेड ही नहीं करते। एक मूव देख लो, एक नॉर्मल मूव देखो, किसी भी एक स्टॉक को ट्रेड करना है ना, किसी भी स्क्रिप्ट को ट्रेड करना है, एक नॉर्मल मूव देखो उसका क्या होता है जिस दिन बड़ा मूव ना हुआ हो। ये ये है 915 और इससे पहले ये देखो कैंडल, एक नॉर्मल मूव उठा हुआ, जैसे कि ये है मेरी nine fifty nine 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 nine, ये 915 की कैंडल, हाई और लो, लो और हाई, कितना चला ये? डेढ़ परसेंट, डेढ़ परसेंट चला है। अब ये मान के चलोगे आप कि भारत फॉग का मैक्सिमम जो मूव होगा ना वो डेढ़ परसेंट का होगा, ठीक है। अब, अब मान लो नेक्स्ट डे में करना है काम, नेक्स्ट डे काम करना है, तो नेक्स्ट डे हमने क्या देखा, हम 945 तो थोड़ा सा रुके, पहले हमने इसको देखा, सम, समझा इसे, तो 945 तो हम यहाँ पर रुक गए। अब 945 पर रुक जाने के बाद में ये कितना बड़ा मूव हुआ है, तो देख रहे हैं हम कि हाई एंड लो कितना, नहीं अभी थोड़ा सा मूव बचा हुआ है, प्रोसीड करेंगे हम आगे के लिए। लेकिन देख रहे हैं कि 945 से पहले पहले या फिर एंट्री नहीं की है, एंट्री लेने से पहले वो स्टॉक डेढ़ दो परसेंट मूव कर गया, या किसी भी स्टॉक का जो नॉर्मल मूव उतना मूव वो कर चुका है, अब हम ट्रेड थोड़ी ना करेंगे।
अब हमने 945 को मार्क कर लिया, ठीक है। अभी हमने क्या किया था ना, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो आप, हमने ड्रॉ कर लिया। ये लीजिए, एक डबल लाइन डाल दो, थोड़ा सा अच्छा भी लगता है देखने में, और देखने में अच्छा लगता है इससे ज़्यादा ये सपोर्ट एरियाज हमारे काफ़ी अच्छे फॉर्म हो जाते हैं इससे। अब देखो कि पास्ट में क्या मार्केट ने उस जगह पर रिएक्ट किया है, जैसा कि अभी हम बता रहे थे बैंक निफ्टी के अंदर हमने कुछ नहीं किया है, हमने अपना प्रीवियस डे में कुछ देखा ना, कुछ नहीं देखा, हमने सिर्फ अपनी ये कैंडल देखी 945 की कैंडल, हमने उसका लो मार्क कर लिया। आगे कुछ होगा, आगे हम अपने इस लेवल पर क्या काम करेंगे नहीं करेंगे, ये तय करता है कि पास्ट में मार्केट ने इस लेवल पर क्या रिएक्ट किया है। देखो कितने अच्छी तरह से सपोर्ट्स लिए, यहाँ पर देखो कितनी अच्छी तरह से सपोर्ट लिए। प्रीवियस डे में तो उसी जगह पर सपोर्ट्स लिए गए ना, हमने नेक्स्ट डे मार्क कर लिया है 945 की कैंडल का लो पॉइंट, कहाँ पर, ये लो हुआ ना। अगले दिन कंफर्मेशन के बाद में प्राइस सीधे नीचे ही गिर गया हमारा, सीधे नीचे गिर गया, और यहीं पर जाकर कितने परसेंट नीचे गिरा ये, आई से लेकर के यहाँ पर आप दो परसेंट लगभग, वो दो परसेंट गिर गया, डेढ़ परसेंट गिर गया, मतलब नहीं है इससे। हमारा काम क्या है कि जब ये कैंडल फॉर्म हो जाएगी तो उसके बाद में जब प्राइस देखो, अभी यही चीज़ हम आपको समझा रहे थे कि प्रैक्टिस किस तरह से करनी है, कि जब प्राइस इस जगह पर आएगा ना तो देखो कि यहाँ पर रिएक्ट किस तरह से कर रहा है, कैसे रिएक्शंस हो रहे हैं। आप कैसे ये तय कर सकते हो कि प्राइस आपका सपोर्ट ले रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है। प्राइस को डाउन साइड की तरफ जाना होता है तो वो क्या करता है ना, वो अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए जाता है। क्या आप इन सपोर्ट्स को पहचानने में सक्षम हो? क्या आप इन सपोर्ट्स को पहचानने में सक्षम हो? क्योंकि सपोर्ट टूटने के बाद मार्केट नीचे की तरफ जाती है, याद रखना ये रेजिस्टेंस टूटेगा तो प्राइस अपसाइड की तरफ जाता है। अब यहाँ पर हमें ये देखना हो कि क्या यहाँ पर सपोर्ट्स ब्रेक हो रहे हैं। जिस एक जगह पर लो लगा देने के बाद में प्राइस एक नया हाई लगाता है, जहाँ पर लो लगा देने के बाद में प्राइस एक नया हाई लगाएगा, वो लो हमारा सपोर्ट बनता है, वो मास्टर सपोर्ट बनता है एंड हाई हमारा रेजिस्टेंस फॉर्म होता है। प्राइस हम उस लो के नीचे देखते हैं अगर ऐसा हुआ है। और बाकी की जितने भी स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर्स होते हैं ना, इंटरनल स्ट्रक्चर्स कहे जाते हैं, टेक्निकल लैंग्वेज में इनको इंटरनल स्ट्रक्चर्स कहते हैं। मास्टर सपोर्ट यही होता है। ब्रेकआउट होने से पहले के जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो हमें दिखाई पड़ते हैं इंटरनल स्ट्रक्चर्स के अंदर, कि यहीं पर आपके वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। आज देखो हमने वॉल्यूम्स के ऊपर तो बात ही नहीं की कोई, इतना सा काम हम लोग करेंगे। कोई भी आप चार्ट उठाओगे, चार्ट्स के ऊपर बस शुरू हो जाओ, लेवल्स ड्रॉ करो एंड ड्रॉ कर देने के बाद में सिर्फ आप उसकी प्रैक्टिस करोगे, लेवल्स की प्रैक्टिस करोगे, सिर्फ उन पॉइंट्स की प्रैक्टिस करोगे। एक कैंडल को पकड़ लो, मास्टर कर लेगा ना 945 की कैंडल को ही अगर आप। और लास्ट वीक हमने आपको एक फॉर्मेशन बताई थी, उस फॉर्मेशन को देख लो कितनी अच्छी वो फॉर्मेशन काम करती है। हम लोग ना तो डोजी पढ़ते हैं, है ना, ना हम लोग इवनिंग स्टार पढ़ रहे हैं, ना कोई शूटिंग स्टार पढ़ रहे हैं, ना वो सोल्जर वोल्जर पढ़ रहे हैं, ये कोई कैंडल पढ़ते हैं।
जो हमने ग्रुप आपको बना के दिए हैं ना कैंडल्स के, वो ग्रुप आप पढ़ो। यहाँ पर वॉल्यूम्स के यूज़ करो। वॉल्यूम के यूज़ अभी हमने इसके अंदर नहीं बताया। देखो कभी भी भी एक और कोई अच्छा सा पॉइंट हमारे दिमाग में आया था, वो ध्यान से उतर गया। ये सपोर्ट एरिया है, आप देखना कि अच्छा हाँ वो वाली कैंडल हम आपको बता रहे थे, आंट वॉल्यूम वाली, और ये बताएं या वो बताते हैं, वो फिर कभी बताते हैं आपको, अभी के लिए देखो आप, वो फिर कभी बताते हैं। जैसे कि ये सपोर्ट एरिया बना हमारा, अब देखना कि अगर ये एरिया अपना इंपॉर्टेंट है, अगर ये पॉइंट ऑफ एक्शन इंपॉर्टेंट है अपना, लोस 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 लोस, ठीक है। प्राइस जब जब हमारा इस एक पॉइंट पर आएगा, यहाँ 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 यहाँ, तो ये पता है क्या करता है, एक जगह पर आ जाने के बाद में ये यहाँ से थोड़ा सा रिएक्ट करता है। ये रिएक्शन हमें दिखाई पड़ते हैं वॉल्यूम्स में, वॉल्यूम्स हाई होंगी, हाई होंगी, हाई होती हैं वॉल्यूम्स। ये हाई क्यों होती हैं? क्योंकि पहली चीज़ तो सपोर्ट पॉइंट है, अब यहीं पर ऑर्डर्स लगते हैं, तो जो बड़ी क्वांटिटीज मिलेंगी ना आपको वो इसी एक जगह पर मिलती हैं। अब ये बड़ी क्वांटिटीज एक्चुअली है या नहीं, ये कोई इंडिकेटर नहीं बताएगा, वॉल्यूम से बताएगा। जब जब प्राइस आपके लेवल पर सपोर्ट करेगा, सस्टेन करेगा, उस जगह पर रहेगा ना, तो उसके अंदर आपको दिखेंगी स्पाइक्स, बड़ी बड़ी स्पाइक्स दिखती हैं। आपने 945 की कोई कैंडल मार्क करी, प्राइस आया और वहीं पर वॉल्यूम्स इंक्रीज होना शुरू हो गई, समझ लेना आप सही मार्किंग कर रहे हो, आप प्रोसीड कर सकते हो आगे की तरफ। लॉसेस होने के चांसेस कम रहेंगे, लॉसेस को भी छोड़ दो, आपके एनालिसिस के गलत होने के चांसेस कम रहेंगे। कहीं दूर नहीं जाते हुए आप भारत फॉग को ही ले लो। अभी हमने कोई कैंडल मार्क ये ही मार्क की थी ना, ये 945 है। अब देखो कि प्राइस इस एक जगह पर आ रहा है, वॉल्यूम्स इंक्रीज। अच्छा, पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव वॉल्यूम्स के ऊपर रहता है कि प्राइस सपोर्ट पर आ रहा है। अगर सपोर्ट पर आ रहा है ना तो नेगेटिव वॉल्यूम्स हम लोग देखते हैं कि क्या वो बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही हैं, क्योंकि नेगेटिव वॉल्यूम्स अगर बढ़ रही होंगी तभी यहाँ पर प्राइस अप साइड की तरफ जाएगा और स्टॉप लॉसेस लेगा। स्टॉप लॉस जाएंगे तो बड़े मूव्स आते हैं। लेकिन ओवरऑल देखो कि जब जब प्राइस इस एक जगह पर आ रहा है वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है। जब जब प्राइस इस एक जगह पर आ रहा है, देखो कितनी छोटी कैंडल बनी है, इन सभी कैंडल्स में से सबसे छोटी कैंडल्स, लेकिन वॉल्यूम देख लो लगातार इंक्रीज हो रही है, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है। यहाँ सब बाई हो रहा है और देखो बाई होने के साथ साथ में जैसे ही लो टूटा, बाई करेंगे तो स्टॉप लॉसेस कहाँ रखेंगे ना, इसी जगह पर, यही तो एरिया अपना सपोर्ट का। ये नहीं कहाँ गया, अच्छा ये वाले पॉइंट्स हमने मार्क किए थे, ये वाले, यहाँ पर बाइंग हो रही तो स्टॉप लॉसेस कहाँ रखे जाएंगे, सब स्विंग, स्विंग्स पर रखेंगे अपने स्टॉप लॉसेस। लेकिन हम देख लेंगे support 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 supports बन रहे हैं, बाई करो बाई करो बाई करो। अगले दिन क्या हुआ, उसी दिन स्विंग्स टूटे, स्टॉप लॉसेस गए, प्राइस फटाक से नीचे, दोबारा फिर वो ऊपर नहीं गया, उस दिन वो वहीं पर क्लोज हो गया। बहुत ज़्यादा दिमाग इसके अंदर मत लगाना, दिमाग बस ये लगाना कि लेवल जब एक बार आप ड्रॉ कर लो तो उस जगह पर प्राइस हमारा रुका रहे, और जब प्राइस वहाँ पर सस्टेन करे तो प्राइस में होने वाले मूवमेंट्स को देखो, प्राइस कैसे आपके लेवल पर रिएक्ट कर रहा है, उन, उन रिएक्शंस को पहचान। क्लास हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं और कल की जो टाइमिंग्स रहेंगी वो हम ग्रुप में आपको इन्फॉर्म कर देंगे। बाकी जब मार्केट खुलती है मंडे से तो मंडे से स्टार्ट हो जाओ। स्क्रीनशॉट्स जो भी रहेंगे वो स्क्रीनशॉट्स में भेज देना, इस तो लेवल से रिलेटेड सारे स्क्रीनशॉट्स में भेज देना। ठीक है, फिर गुड नाइट सभी लोगों को, और कल मिलते हैं हम लोग वापस से।